Hello guys, welcome to my channel Tarot and you. This is Manisha. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए रीडिंग करने वाली हूँ। आप लोगों के लिए लव रीडिंग लेके आई हूँ। देखते हैं आज आपके पर्सन के क्या मैसेज आ रहे हैं आपके लिए। आज इस वक्त वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। जो भी रिलेशनशिप के बारे में जानना चाहते हैं, ये रीडिंग मेल फीमेल सबके लिए होने वाली है। अगर आप सोलमेट ट्विन फ्लेम के लिए देखना चाहते हैं तो बिल्कुल मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि ये रीडिंग उन लोगों के लिए होगी जो कहीं ना कहीं किसी ना किसी कार्मिक सिचुएशन में फंसे हुए हैं, आप या फिर आपके पार्टनर। तो देखते हैं आज की रीडिंग में आपके लिए क्या आता है। सबसे पहले मैं यही मैसेज देखते हैं आपके पर्सन आज आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। Current Feelings ही हैं ये। आपके पर्सन का नाम ले लीजिए जिसके बारे में भी आप जानना चाहते हैं। आज मैं आपके लिए यही रीडिंग देना चाहती हूँ आपके पर्सन की तरफ से उनकी क्या फीलिंग्स है, जिसके बारे में आप सोच रहे हैं वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। कार्ड्स आए हैं तो ये ले लेते हैं। स्पिरिचुअल मैच्योरिटी का कार्ड है, काफ़ी पॉजिटिव है आपके पर्सन, ये कहीं ना कहीं ट्विन फ्लेम कनेक्शन है आपका। सेरेंडिपिटी का कार्ड है यहाँ पे, the gardener and the divine masculine. मैंने पहले ही बोल दिया था बिना कार्ड देखे ही कि आपकी स्पिरिचुअल जर्नी है और उनको ऐसा महसूस हो रहा है कि आप दोनों का कनेक्शन बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और ऐसा भी दिख रहा है कि बहुत से लोगों की ये बातें उतनी नहीं हो पा रही हैं, जिसकी वजह से आपका मन बेचैन है, आपको उनकी ज़्यादा याद आ रही है। आपको अगर उनकी याद ज़्यादा आ रही है वो इसलिए क्योंकि वो भी आपको याद कर रहे हैं। कहीं ना कहीं आप टेलीपैथिकली एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हैं, एक दूसरे की बात को बिना बोले ही समझ पा रहे हैं। उन लोगों के लिए आज की ये रीडिंग होने वाली है जो कहीं ना कहीं एक स्ट्रॉन्ग कनेक्शन फील करते हैं किसी भी ऐसे पर्सन के साथ जहाँ पे रिश्ता ना हो के भी आपको हमेशा से महसूस होता है कि उसके साथ कोई ऐसा ख़ास रिश्ता है। वैसे ही आपके पर्सन को महसूस हो रहा है आज इस वक्त वो आपको अपना डिवाइन मास्कुलिन समझ रहे हैं। वो स्पिरिचुअल मैच्योरिटी के साथ इस बात पे आपके साथ एक साथ होके चलना चाहते हैं। आप दोनों ही ट्रैक पे हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं मुझे दिख रहा है कि ऑफ ट्रैक जा रहे हैं आप या आपके पार्टनर। आपकी लाइफ में वही हो रहा है जो इस वक्त होना चाहिए।
सोल लेवल पे आप महसूस कर रहे हैं, आप उनकी फीलिंग्स को महसूस कर रहे हैं। उनको जब भी आपकी याद आती है तो आप भी उनकी याद, आपको भी उनकी याद आती है। काफ़ी होपफुल दिख रहे हैं दोनों, काफ़ी पॉजिटिव दिख रहे हैं। और बहुत से लोगों के लिए मैं ऐसा कहना चाहती हूँ कि आपको सपने में कुछ दिखाई दे रहा है या मेडिटेशन में आपको कुछ दिखाई दे रहा है। थर्ड आई एक्टिव हो रही है आपके पर्सन की भी। मुझे दिखता है कि इस वक्त थर्ड आई काफ़ी एक्टिव नज़र आ रही है उनकी, काफ़ी बैलेंस्ड है इस वक्त। इस वजह से भी वो हर एक चीज़ को काफ़ी डीप लेवल तक फील कर पा रहे हैं और समझ पा रहे हैं। और ये सब आपके एंजल्स कर रहे हैं। आपने प्रे किया है या फिर एंजल्स को बोला है कि वो आपकी हेल्प करे इस कनेक्शन के लिए। डेफिनेटली अगर आप किसी के साथ भी एक ऐसे स्ट्रॉन्ग कनेक्शन में हैं तो बिल्कुल आप अपने गाइड से हेल्प ले सकते हैं और आपने ली भी है और आपको वो हेल्प कर भी रहे हैं। इस वजह से ही आपके पार्टनर थोड़ी ही दूरी पर हैं कि उनको एक सच्चाई समझ आने वाली है इस कनेक्शन के बारे में। आपके एंजल्स उनको लेके जा रहे हैं उस बात पे जहाँ पे जाके वो और ज़्यादा महसूस करें इस कनेक्शन को, इस कनेक्शन की रियलिटी उनको समझ में आए। तो ये सब चीज़ें हो रही हैं आपके पार्टनर के साथ इस वक्त। वो भी इस कनेक्शन के बारे में जो आप महसूस कर रहे हैं वही सेम वो महसूस कर रहे हैं। फाइव टू फाइव नंबर मुझे यहाँ पे दिख रहा है, आपसे रिलेटेड हो सकता है। और आपके जो पर्सन है इस वक्त काफ़ी विजडम में है, उनको कोई ना कोई ऐसी नॉलेज दी जा रही है एंजल की तरफ से ताकि वो इस कनेक्शन की रियलिटी को समझें। ल्यूमिनोसिटी का कार्ड है यहाँ पे, बाउंड्रीज, ये आपकी एनर्जी मुझे दिखा रही है आपके पर्सन के ऑपोजिट। दैट डिस्टॉर्टेड मस्कुलिन, अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि आपके मस्कुलिन को कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है, उनको कुछ समझ नहीं आ रहा है, वो तो बेवकूफ़ हैं या उनको नहीं पता चल रहा है, तो ऐसी बात नहीं है मुझे, क्योंकि एक्चुअल में ऐसा सोचते हुए आप लग रहे हो कि कहीं ना कहीं आपको अपने मस्कुलिन के ऊपर ट्रस्ट इश्यूज़ है इस वक्त, आप उनके ऊपर भरोसा नहीं कर पा रहे हो क्योंकि पास्ट में उन्होंने आपके साथ कुछ गलतियां ऐसी कर दी हैं जिसको भूल पाना आपके लिए मुश्किल हो रहा है, चीज़ें let go ना कर पाना। तो देखिए विजडम आपके पर्सन को भी मिल रहा है, आपको भी मिल रहा है। यहाँ पे मैं एक स्पिरिचुअल और स्ट्रॉन्ग सोलमेट की ही रीडिंग कर रही हूँ जो काफ़ी स्ट्रॉन्ग कनेक्शन में है, जिनका पास्ट लाइफ कनेक्शन होगा उन लोगों की ही यहाँ पे रीडिंग हो रही है। और आप काफ़ी इंट्यूटिव हैं, आपको काफ़ी, आप भी बदल रहे हो, पहले से बेहतर होते जा रहे हैं, आपके पर्सन भी पहले से बेहतर होते जा रहे हैं, दोनों ही ट्रैक पे नज़र आ रहे हैं। सेक्सुअल फ्रीडम, और यहाँ पे मुझे ऐसा भी नज़र आता है स्पिरिचुअल लेवल पे आप दोनों और ज़्यादा क्लोज हो रहे हो, और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो रहा है ये कनेक्शन। आपका टेलीपैथी इस वक्त बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। टैरो से भी देखते हैं आप जिसके बारे में सोच रहे हैं इस वक्त, वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। उनके इस चीज़ का तो एहसास हो रहा है, एक मीन्स स्ट्रॉन्ग कनेक्शन तो फील हो रहा है। और देखते हैं इसके अलावा आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। वाओ, आपसे मिलने के बारे में सोच रहे हैं, कमिटमेंट के बारे में सोच रहे हैं और वो इस रिलेशन को आगे बढ़ाना चाहते हैं। ये इस वक्त उनका सोचना है, काफ़ी पॉजिटिव है। यूनियन के बारे में सोच रहे हैं और क्या सोच रहे हैं आपके बारे में। देखिए, आप में से काफ़ी लोगों का मुझे ये नज़र आ रहा है कि आ, वो आपको जैसे कि मैसेज नहीं कर रहे हैं, कॉल नहीं कर रहे हैं, कहीं ना कहीं वो वेट कर रहे हैं कि आप पहले उनको कॉल करो या आप उनको मैसेज करो। वो इंतज़ार करते हुए दिख रहे हैं। वो आपसे चाहते हैं कि आप कोई इनिशियल दिखाओ उनको। स्ट्रोक करते हैं आपको, सोशल मीडिया पे देख रहे हैं आप उनकी लाइफ में क्या हो रहा है क्या नहीं, वो देखते हैं, चेक करते हैं, आपको फॉलो कर रहे हैं। मन शांत नहीं है उनका आज के टाइम पे। मुझे दिख रहा है कि वो बार बार आके आपको ऑनलाइन चेक कर रहे होंगे और वेट कर रहे हैं कि शायद आपने कोई मैसेज तो नहीं कर दिया, आपने कोई कॉल तो नहीं कर दिया, ऐसी चीज़ का इंतज़ार करते हुए मुझे वो दिख रहे हैं। बट अभी भी आपको थोड़ा सा सब्र रखना है, वो कर लेंगे बहुत ही जल्दी आपको कॉल मैसेज। रुके हुए हैं क्योंकि इसलिए ताकि वो चाहते हैं कि आप इनिशिएटिव दिखाओ, आप कोई स्टेप पहले दिखाओ। ये चीज़ें मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। और चेक करते हैं और क्या सोच रहे हैं वो आपके बारे में। नई शुरुआत करना चाहते हैं, वापस से कमबैक हो रहा है उनका लाइफ, उनकी लाइफ में, बट उनको लगता है कि आप पहले से बदल गए हो, आप पहले जैसे नहीं हो, तो इसलिए उतना कंफर्ट वो फील नहीं कर रहे हैं आपके साथ इस वक्त मैसेज करने में, कॉल करने में। उनको लगता है कि आप चेंज हो गए हो। ये भी वो चीज़ें महसूस करते हैं जिसकी वजह से उन्होंने अपने आप को रोका हुआ है। आपकी भी एनर्जी देखते हैं, आप अपने पर्सन के बारे में क्या सोच रहे हैं। व्हील ऑफ फॉर्चून, आपको तो पता है कि ये रिश्ता टूटने वाला है नहीं, कहीं ना कहीं आप सरेंडर कर चुके हैं और इस रिलेशन को एक्सेप्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, आ, समझने की भी कोशिश कर रहे हैं कि आखिर क्यों। और आप ना मुझे काफ़ी स्पिरिचुअल पर्सन दिखते हैं, कोई हीलर, टैरो कार्ड रीडर हो सकते हैं आप जो मेरी रीडिंग देख रहे हैं।
आप काफ़ी ग्रो कर चुके हो अपनी लाइफ में, स्पिरिचुअलिटी की तरफ अगर ज़्यादा ध्यान दिया जाए तो उस तरफ आपका ज़्यादा ध्यान है। तो आप ना अब अपनी फीलिंग एक्सप्रेस नहीं करते हो अपने पर्सन के साथ, खुल के उनको नहीं बताते हो कि आप क्या महसूस करते हो क्या नहीं। वो चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं आपकी साइड से भी। साइन की बात करूँ, यहाँ पे मेरे पास सारे साइन हैं। द फूल, आप मस्त होके रहना चाहते हो लाइफ में, अब आप फालतू की टेंशन नहीं लेना चाहते हो, कोई कोई टॉक्सिसिटी नहीं चाहते हो कि आपके पर्सन की तरफ से आपकी लाइफ में आए। इस वक्त शांति, सुकून, अपने साथ टाइम स्पेंड करना, अपनी खुशी के लिए जीना, या अपने आप को गॉड के साथ ज़्यादा कनेक्टेड फील करते हो, उनके साथ ज़्यादा क्लोजनेस आ गई है आपके अंदर। मुझे ऐसी एनर्जी दिखती है कि आप काफ़ी ट्रांसफॉर्म से निकल के आए हो, काफ़ी ट्रांसफॉर्म हो चुके हो आपकी लाइफ में, एक बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन अभी होके निकला है और आप बिल्कुल ट्रैक पे चल रहे हो और अपनी इंट्यूशन को फॉलो कर रहे हो। ये बहुत अच्छी बात है। आपकी एनर्जी काफ़ी पावरफुल है और तीनों ही कार्ड यहाँ पे मुझे मेजर आर्कानास के दिखते हैं। डेफिनेटली आपको याद आती है, आपको ये भी लगता है कि आपका जो काउंटर पार्ट है वो काम में बिजी है, उनके पास टाइम नहीं है आपके लिए। आप ऐसा भी सोचते हुए मुझे दिख रहे हो। इस वजह से भी आप अपनी लाइफ में मस्त रहना चाहते हो, बिजी रहना चाहते हो। और बीच-बीच में ऐसे भी ख्याल आते हैं कि आप चाहते हैं कि वो आपको उतना याद ना आए। और बॉटम ऑफ द डेक यहाँ पे नाइन ऑफ पेंटिकल की ही एनर्जी है। आप सेल्फ लव में तो नज़र आ रहे हैं मुझे, जो भी इस वक्त मेरी ये वीडियो देख रहे हैं आप लोग मुझे सेल्फ लव में ही नज़र आ रहे हैं। अगर करंट फीलिंग की बात करें तो आप दोनों ही मुझे ट्रैक पे दिख रहे हैं। आपकी एनर्जी में चेंज आया है, इस वजह से ही आपका जो काउंटर पार्ट है उनको भी फील हो रहा है इस कनेक्शन के बारे में, उनको पता लगा, आ, पता चल रहा है कि हाँ कुछ तो कनेक्शन है, वो सोच रहे हैं इस बारे में, इस कनेक्शन के बारे में। आपको अपनी एनर्जी में बैलेंस बना के ही रखना है। आप पॉजिटिव रहें और आप अपनी इंट्यूशन को फॉलो करते रहें। आपको जो भी इंट्यूशन हो रही है इस वक्त, जो भी एनर्जी आप पिक कर पा रहे हैं वो आपके पर्सन की ही एनर्जी है। इस वजह से आपको अभी इस वक्त उनकी बहुत ज़्यादा याद आ रही होगी। तो जिन लोगों के लिए भी ये रीडिंग है, आप मुझे ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी वीडियो मैं आपके लिए बनाती रहूँ। मिलती हूँ मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।